तो क्या है investment management? Finance की दुनिया काफी complicated है पर इससे समझने के लिए आपको सालों का experience या economics की degree ज़रूरी नहीं आए पहले ये समझते हैं कि हम credence capitals में क्या करते हैं हमारे clients है private investors, corporate और insurance company जो हमारे पास आते हैं to make their money grow और हम investment banks की मदद से investment खरीदते और बेचते हैं मान लीजे कि ग्राहकों का पैसा raw material है जो कि share, bonds, commodities और derivatives से आता है तो credence capital एक machine के रूप में investment manager है जो अपनी machine ही प्रक्रिया से raw material को product के रूप में यानि funds के रूप में बदल देगी अगर सरल भाशा में देखा जाए तो हमारा गोल है fund को इखटा करके अपने clients को return में additional investment देना हम पैसे बनाने के लिए पैसे का उपयोग करते हैं ध्यान दीजेगा कि raw material को fund में बदलने की तरीकों में बहुत अंतर हो सकता है ये सब इस्तिमाल में की गई investment strategy पर depend करता है हाला कि principle एक ही रहता है हमारे clients का पैसा एक bond में और balancing द्वारा निवेश किया जाता है हाला कि main aim अच्छा return ही होता है investment manager के रूप में हम शुरुबाती दौर में प्रतिया एक पैसे को चार्ज करके पैसा बनाते हैं Credence Capital का एक लंबा इतिहास है अपनी clients के financial goals को achieve कराने का लेकिन ऐसा करने के लिए हमें लोगों की जरूरत है जो हमारी मदद करें एक leading investment management company होने की वजह से हम हर तरह के लोगों को एक साथ लेकर आते हैं with different skills and backgrounds not necessarily financial जिससे साथ मिलकर हम अपने clients का investment ग्रो कर सके हम चाहते हैं कि आप हमारे अगले investor बने Credence Capitals